गाइस अगर आप लोग के भी सिम काड़ पे अगर बहुत ज़्यादे लो इंटरनेट स्पीड प्रोडम हाता है अगर आप लोग के सिम पर इंटरनेट स्पीड फास्ट नहीं चल पाता सो गैस आज का वीडियो आप लोग के लिए बहुत ज़्यादा अमेजिंग होने वाला ह क्योंकि गाइज आज की इस वीडियो में मैं आप लोगो एक बहुत ज्यादे सिक्रेट एंड कमाल की ट्रिक बताने वाला हूँ जिसको आप लोग फॉलो करके अपने किसी से भी सिम काड पे बहुत ज्यादे फास्ट इंटरेंट स्पिट पा सकते हैं वो भी बहुत ही कम समय म आप लोग वीडियो को एकदम कमेड़ वाच करते रहे हैं सुरू से लेकर एंड तक आपके लिए वीडियो बहुत ज्यादे लाइक नहीं किया है तो एक लाइक तो बनता है बॉस अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब करके नहीं रखा हुआ है तो चैनल को आप लोग मेक सो सब्सक्राइब करने साथ में हिकले बेल आकन कौन क्यूंकि आप लोग को डेली क्वाटी टेक वीडियो साथ साथ स्मार्ट फोन से लेटेड टिप्स औं ट्रिक् टेड़ाना है और मुबाइल की सेटिंग में आ जाने के बाद आप लोगों को सिमकार्ट से अडमों गनाटों को उप्सन में चले जाना है अब यहाँ पे guys अपना sim card select करके आपको एक access point names का option दिखता है जिस पे आपको tap कर देना है और guys यहाँ पे आपको new APN के option पे tap कर देना है तो फिर यहाँ पे आपको एक form देखने को मिलेगा जिसे हमें fill up करना है तो form अप कैसे fill up करना है मैं बता देता हूँ So guys आपको name पर आजाना है सबसे उपर वाला है और यहाँ पर guys आपको क्या लिखना है मैं बता देता हूँ So guys यहाँ पे आपको लिख देना है 4G high speed Guys same to same मैं ऐसा ही डालिएगा जैसे मैंने लिखा है जैसा मैं लिख रहा हूँ वैसा ही आपको लिख रहा है So guys अब आपको लिखना है कोई भी आपको मिस्टेक नहीं करनी So guys अब आपको आजाना है सर्वर वाले कॉलम में ठीक है और guys सर्वर वाले कॉलम में आने के बाद आप लोगों को टाइप करना है www.google.com यानि की www.google.com Guys same to same वैसा ही आपको लिखना है जैसा आपको मोबाइल की स्क्रिन पर देख पा रहा है और यहाँ आपको MMSC को not set, MMS proxy, MMS port को भी not set MCC और MNC को option को चरचार नहीं करना और authentication type में PEP और CHAP के option को guys आपको select कर लेना है और यहाँ भी guys आपको APN type में आके default, SUPL डाल लेना है जैसे आपको स्क्रिन पर देख पा रहा है पूरा इस monitor में कोई भी space नहीं है default, SUPL अब इसके बाद गैस बापको APN protocol के option में आना है और यहाँ पे आपको last वाला option IPv4 slash IPv6 select करना है और यहाँ पे APN roaming protocol में भी same option IPv4 slash IPv6 के option को ही आपको select कर लेना है जैसा कि आपको screen पर देख पा रहा है और यहाँ गैस आपको bearer के option में आना है और यहाँ पे मैं जो जो bearer आपको बोल रहा हूँ वही bearer आपको select करना है तो LTE, HSPAP, HSPA, HSUPA, HSDPA, UMTS, EDG और GPRS गैस इतना bearer को आपको select करना है यह बहुत ज्यादे important है और गैस अगर आपको के phone में एक से ज्यादा bearer select नहीं हो पा रहा है या फिर multiple bearer select नहीं हो पा रहा है तो आप लोग सिर्फ LTE के option पे छोड़ जिएगा तो गैस यह हो चुका है हमारा APN setting आपको MVNO type को भी not set ही रहने देना और गैस आपको यहाँ पे save कर लेना है इस APN setting को save करने के बाद आपको गैस अपने phone को एक बार restart कर लेना है और restart करने के बाद आपको जो internet speed मिलने वाली हो गैस बहुत ही ज्यादे amazing and mind blowing मिनने वाली है 100% की guarantee है so guys I hope कि आज का वीडियो आप लोगो बहुत ज्यादा पसंद आया होगा guys वीडियो पसंद आया हो तो एक like तो बनता है boss अगर आपने हमारे चैनल को अभी तरक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है समय टेक वाना user ID description में आपको link मिल जाएगा Twitter और Instagram दोनों पर हमें follow कर लिजेगा और guys अगर आप लोग को भी ये internet speed या लिए एक आपको trick पसंद आई हो so guys comment करना ना भूलिएगा like भी कर दीजेगा और guys मैं मिलता हूँ आप से ऐसे ही को interesting वीडियो में तब तक कि लिए स्टेटन विट समय टेक thanks watching and goodbye